साचित तुम्हें बता है कि इमाम अलियल इसलाम ने जो नौ खुश्यों की चाबिया बताई है उसके छटी चाबिया कौन सी है कभी भी परिशान नहीं होना है चाहे मसला कितना भी बड़ा हो नाउमीद नहीं होना है नाउमीद नहीं होना और इस बात का हमें यकीन रखना है कि अगर हम सब्र करेंगे तो बहतर जरूर होगा सब्र ही तो करना मुश्किल है नीलम यहीं तो नहीं होता किसी से और यही वज़ा है कि हमारे आज के अपिसोड में चरचा टाइम में हम खुश रहने के लिए ये जरूर सीखेंगे कि सब्र किस तरह करना है और इसका तरीका क्या होना चाहिए कि सब्र कहने के लिए कि हर बात पर यही होता है कि सब्र करो इंशालला सब बेतर होगा लेकिन इसका तरीका नहीं पता तरीका जाने के लिए आईए शो पर मुलाकात करते हैं और इस्तिक्बाल करते हैं حجت الاسلام والمسلمین आली जनाम मौलाना वसी हसन खान साथ की विलाइस वक्षोबे मौजूद है सलाम अलेकुम आगा कैसे हैं आप सलाम अलेकुम मौलाना साथ जिस तरह से हम बात कर रहे थे कि अगर इनसान खुश रहना चाहता है तो उसे सबर करना चाहिए लेकिन अखल जिन्दगी में जब मसायल बढ़ जाते है परिशानिया बढ़ जाती है तो हमारा दिल हैना टूटने लगता है अल्ला से उम्मीद कम हो जाती है हम सबर नहीं कर पाते हमें लगता है कि कुछ बहेतर हो ही नहीं सकता तो सबर इसमें किस तरह करना है अकुदो बिल्लाह मिन श्यटान रर्जीम बिसमिल्लाहर्रह्मान र्रहीम अल्हम्दो लिल्लाह वसल्लाह वालाह रसूलिलाह वालिह अत्ताहरीन देखिए सबर का मकाम और मरतबा बहुत बलंद है आप कुरान भी जब देखिएगा तो वस्ताइनू बिस्सबर वस्सलात मदद हासिल करो सबर के जरीए से और नमाव जरीए से अगर चे बाद रिवायतों में यहां सबर से मुराद रोजा है लेकिन लफजे सबर इस्तेमाल हुआ है सबर के बड़े फवाईल है इसमें कोई शक नहीं है लेकिन जहां तक बात आप की है कि सबर का करना आसान नहीं है यह कुछ चीजें हैं कि अगर हम उस पर तवज्ज़ कर ले तो सबर के लिए काफी हद तक राह हमवार हो सकती है कुछ पुरान ने भी रास्ता बताया है और उसके अलावा भी रिवायतों में इसके रास्ते मौचूद है पहली चीज जो सबर के लिए कही जा सकती है वो यही है जो इससे पहले भी किसी उसमें आ चुका है इन्ना लिल्लाह वा इन्ना इलेह राज़ून क्या मतलब हुआ इन्ना लिल्लाह वा इन्ना इलेह राज़ून हम सब अल्लाह के उसी की तरफ पलटके जाने वाले है यानि क्या मतलब हमारा कुछ नहीं है पहला तरीक यह सबर यह है कि आदमी जहन से यह निकाल दे कि हमारा भी कुछ आई इस दुनिया माल, दौला, जायदा हन्त हम खुद तो पिर किस का है का उस का है हम क्या है का अमानत्दार हो तो पहला طریق Being ये है कि मिलकियत का तसवर निकल जाए जहन से अमानदारी का तसवर पैदा हो जा तो इन्सान के लिए फिर उसका जो लाजमी नतीजा है कि न मिलने के खुशी है न चाने का गम है तो पहला तरीका ये है सब्र का कि इनसान अपने जहन से ये बात निकाल दे कि हम किसी चीज़ के मालिक हैं जो कुछ है वो उसका है और जब ये तसवर आ जाएगा मसलां मिसाल के तरा के उपर हमने आपको 50 रुपई दे दिये पचास हजार दे दिये ये काहे के लिए हम रखे रहो बताएंगे दो महीने बाद हमने फोन गया के साजिद जो है इस 50 जार मैंसे 25 जो है इनको दे देना जाएगा आपको तकल्फ होगा देने में आपका तो नहीं है ना हमें एत्ते दिन से इसको हमको रखना पड़ा चलो यार जंजट खत्म होई तो जिस दिन अमानत का तस्वर होगा तो उस दिन आपको खर्च करना भी आजसान हो जाएगा इसलिए कि जिसका माल है जिसकी चीज है हमारे पास अमानत जो कह रहा हम वहाँ उसको खर्च करते जाएगा तो पहला तरीका यह सबर क्या है कि हम मालिक नहीं है हमारे पास जो है हम अमानत दार है दूसरा तरीका यह सबर यह है कि जो उस दिन भी मैंने शायद किसी उसमें बताया कि आदमी के जहन में ये हो कि जो कुछ भी हमारे साथ हो रहा है वो हमारा अल्ला देख रहा है जिसको सवाब देना है जिसको अजाब करना है हमारे इंसारे मसायल को देख रहा है और उसको अमली तोर पर हमारे इमाम हजरते सयद उश्चुहदा ने करवला में बाकाइदा फरमाया भी है अच्छा आप बताईए कि 18 साल का बेटा किसी का मर जाए सबर आसान है उसके लिए 32 साल का भाई किसी का जाए वो शहीद हो जाए आसान है उसके लिए लेकिन वो सब रिवायत कहते है कुल लमश्तद लवग अश्रक वजहुलहुसेन जैसे जैसे मुसीबत बढ़ती जाती थी इमाम का चेहरा चमकता जाता था इसके पीछे रास क्या है इसके पीछे सबब क्या है सबब वही है कि मौला इमाम हुसेन लिएसलाम इनको अपनी मिल्कियत नहीं समझते थे अमानत खुदा है जैसे जैसे वापस करते जाते थे वैसे वैसे इत्मिनान बढ़ता जाता था एक दूसरे खुद इमाम ने फरमाया है जितनी मुसीबतें नाजिल होना है मेरे उपर हो ले सब आसान है क्यों इसलिए कि मेरे अल्ला की नजरों के सामने है जी तो दूसरा तरीके सब्र क्या हुआ कि हमारा अल्ला देख रहा है सब्र आसान है तीसरा तरीके सब्र आप तारीक पे नजर डालिए ना कि हम पर जो आफ़त आई है हम हैं क्या हमसे बड़े बड़े लोग हमसे उचे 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 लोग उनके उपर हमसे बड़ी मुसीबते आई है मिसलां फर्स किजिए अल्ला महफूस रखे सब को कोई बिचारिया लड़की है बेवा हो गई तो टेंशन की बात है ना कैसे सबर करेगी उसका जवाब ये कि देखो तुम रुबाब से बढ़के नहीं हो तुम लेला से बढ़के नहीं हो तो एक तरीक तीसरा तरीका ये है ये तरीका अल्ला ने अपने नभी को सिखाया था समझाया था कि जब लोग पैगंबर को जो है वो परीशान करते थे तो पुरान में आयता आई है वलकद इस्तुख्ज अरुसुलम मिन कबलिक पैगंबर आप से पहले वाले रसूलों का भी मज़ाक उड़ाया गया कोई आप नहीं है नए तो तीसरा तरीका है कि हम पर कोई आफ़ज बला आती है तो हम ये देखें कि हमसे बड़े लोग हमसे अच्छे लोग हमसे बड़ी मुसीबतों में गिरफ़तार हुए हैं और वो अपने आपको उसमें सुर्खरू होके निकले हैं इन तरीका हुए ज टार करने वालों को कुरान म्जीद में एक आयत है फइन्ने माल उसर 있लिक य उस्रा अफ़ता हाच्छफर धरिजीड़ धरिजीड़ को हर परिशानियों के बादा आसानी है सवाल यह कि इस आयत को रिपीट क्यों किया गया कई दो बर कियों कहा गया हम भी यही मजलिस जो है वो कुरला में पढ़ करके फिर वही जा करके अधेरी में पढ़ दें तो भी तो पढ़ दिया उना रिपीट कर रहे है कुरान सेम आयत रिपीट कर रहा है भाई कोई वज़ा तो होगी तो वज़ा है उसका जवाब यही है यह उसका अपोजिट है यह आसानी अलमा और मफसरीन हमारे कहते हैं यह रिपीटेशन इसलिए हुआ है ताकि खुदा अपने बंदों को यह समझाए कि टेंशन मतलो हर परीशानी के बाद दोहरी आसानी है हर परीशानी के बाद डबल आसानी है इसी चीज़ को किसी अरब शायर ने भी कहा है एज़ा दाकि बिकद दुनिया तफक्कर फी अलम नश्रा जब दुनिया तुम्हारे उपर तंग हो जाए तो सूरे अलम नश्रा के उपर घौर करो इसलिए यह आयत कहा है सूरह अलम नश्रा में इज़ा दाकत भीके दुनिया तफक्र फी अलम नश्रा जब दुनिया तुम्हारे उपर टंग हो जाए तो सूरह अलम नश्रा पे गोर करो तो वहां देखो गे तुम गुरान में कि अल्ला ने हर मसीबत के बाद दौरी आसानी रिकी तो यह तस्वर जिस दिन हो जाएगा उस दिन हमारे लिए सबर करना आसान हो जाएगा तो मुरा आपो आपने कई طریقے बताए हैं सबर करने के अब एक चीज है जो मैं जानना चाहता हो कि सबर कब करना किस मौके पर एक मौका मैं आपको बताता हूँ कि मसलें मेरे उपर बहुत मुसीबत पड़ी है मेरा माल किसी ने ले लिया है तो यह मैं तहरीम अल्यासलाम की जिंदगी पर भी अगर नज़र डालते हैं तो अपने हग का मुतालएव तो हम लोग कर सकते हैं कि सावर का मतलब यह नहीं है कि आप अपने हक से आख बंद कर लिए उसके सिलसले में कते कलाम होता है आपका माज़र चाहते हैं उसके सिलसले में तो खुद हदरते सिद्धिक ताहरा सलाम अल्या कि जिंदगी हमारे लिए उस्वा और नमूना है कि उन्होंने जो है वो छोड है नहीं दिया उसके लिए जंग नहीं हुई तो क्या यह चीस से हमें यह सिखना है कि हर मौका सबर करने के लिए नहीं होता है यह खिलाफ सबर नहीं होता है यह अपने हक का मुतालबा करना खिलाफ सबर नहीं है यह आप क्यों समझ रहे हैं कि हक का मुतालबा करना खिलाफ लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है न निला मेला जो सब्र का पहमाना होता है वो भी लबरेज हो जाता है तो अब इनसान है अगर कभी न कभी कुछ हो जाता है तो फिर उसका तो कोई उपा दे लेकिन ये जहन में रहे बदले में यह नहीं किसाब इन्हों ने हमारा यह किया तो हम भी यह कर दें तो पिर हम अग्रेसिव अगर हुए तो पिर हम मुझरिम बन जाएं हमें कीड का जवाब पत्थर से देना नहीं है इसलाम नहीं सिका तो वहीं साजित एक हदीस मैंने भी पड़ी जो मैंने जहन में आ रही है मुझरिम साब हम अकसर सुनते हैं कि यह कहा जाता है कि जल्म के खिलाफ जितना देरी से उठोगे उतनी ही ज्यादा कुर्मानिया देनी पड़ेगी तो ऐसे में अगर आप पर जल्म हो रहा है और आपको सब्र करने कहा जाए तो किस तरह इस बात को समझा जाए कि कौन से मौकों पर हम सब्र करें कौन से मौकों पर हम आवाज उठाएं और अगर हम सब्र कर जाते हैं तो उस मौके पर बहतर क्या होगा देखिए इसके लिए जो हो हर इलाके में हर जगा उलमा मुझूद हैं, दानिश्वर मुझूद हैं, कोई जरूरी है कि हर फ़ैसल़ हम खुद कर लें, हमारी समय में नहीं आता, तो हम अपने मस्जिद के इमाम के पास जायें, हमारे कुन्बे में, खानदान में पढ़े करें इसलिए कि रिवायत कहीती है ये माँ खाब मैं इस्तखारा ववा न नदम मैं इस्टशारा जो काम मश्विरे के साथ करता है वह कभी जहे वह नादीम और शर्मिन्दा नहीं होता तो आपको मौके के इतिवार से नजाकत के इतिवार से तब्दील होंगे हालात ना तो आपने जो घर के इंक्लिक्ष लोग हैं पड़े लिख़े लोग हैं समझदार लोग हैं उनसे मश्विरा करना भी लोगों की अकल को अपनी अकल के साथ जोलो ना खुद क्यों कुले अकल बने जा रहे हो यानि मश्वरा करके यह समझने की कोशिश करें कि आपको स्कब्र करना है या उस चीज का जवाब कि जो हमारे घर में सीनियर्स हैं जो हमारे घर में बुझर गया है बलके रिवायत यहां तक कहती है शे मेरे खायल से मलब एक चीज जो हमनों को सीखना पड़ेगा वो यह है कि गुसब हो या कोई और प्रॉबल्म हूँ सबर करना सीखना पड़ेगा अगर सबर करना है हर चीज की ठेशी की ट्रेनिंग है हम जस तरह हर चीज की ट्रेनिंग लेते हैं हर चीज में अपने आपको बहतर बनाने की कोशिश करते हैं, तो जिन्दगी में हमें सब्र करना भी सीखना होगा. और सब्र एक ऐसी सवारी है, जो अपने सवार को कभी गिरने नहीं देती. तो अगर हमारे पर मसायल आ रहे हैं, परेशानी आ रहे हैं, और अगर हम सब्र कर लें, तो इमाम अली ने जिस तरह कहा, कि बहतर जरूर होगा, और जब बहतर होगा, तो हम खुश भी जरूर होंगे. इन्शाला आप से मुलाकात होगी हमारे अगले एपिसोड में, और हम देखेंगे कि खुशियों के दरवाजों की साथवी चाबी कौन सी है. इसी उमीद के साथ हमें दीजे अजासत पर बने रहे चैनल विन के साथ पैगाम इंसानियत शुक्रिया.